नमस्कार, मैं हूं आपका दोस्त Vijay Vidrohi। आप मुझसे जुड़ चुके हैं, इसके लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। और अगले सात आठ मिनट में आपसे जुड़े रहने की कोशिश करूंगा। तो झारखंड में तैंतालीस सीटों के लिए चुनाव प्रचार का दौर थम गया है। पहले चरण में तैंतालीस सीटों पर मतदान होना है। एनडीए और इंडिया के बीच में कड़ी टक्कर बताई जा रही है। कौन आगे होगा, कौन पीछे होगा, इसके लिए दो सर्वे सामने आए हैं। ज़्यादा चैनलों ने इस बार सर्वे नहीं किया है। मोटे तौर पर जो दो बड़े सर्वे सामने आए हैं, बड़े या जो भी हमारे पास सर्वे हैं, उसमें लोकपोल का सर्वे है और एक और दूसरा आईएनएस मैट्रिक्स का सर्वे है। दोनों सर्वे अलग अलग तस्वीर पेश कर रहे हैं, तो कंफ्यूजन फैलाने की कोशिश है, लेकिन फिर भी सर्वे की बात कर लेते हैं। लोकपोल के सर्वे में एनडीए यानी BJP प्लस को छत्तीस से उनतालीस सीटें मिलती दिख रही हैं। इक्यासी की विधानसभा है, जीत के लिए बयालीस सीटें चाहिए। और उधर इंडिया गठबंधन यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा, congress, वामदल और आरजेडी का गठबंधन है, उसको इकतालीस से लेकर चौवालीस सीटें मिलती दिख रही हैं। यानी कुल मिलाकर नज़दीकी मामला तो है, लेकिन सरकार बनाने में, दोबारा से सत्ता में आने में झारखंड मुक्ति मोर्चा congress गठबंधन बनाता हुआ दिखाई दे रहा है लोकपोल के सर्वे में। लेकिन अगर एक आईएनएस के सर्वे में जाएं तो तस्वीर बिल्कुल उल्टी है और कुछ अविश्वसनीय सी है, क्योंकि ये कह रहा है कि BJP को तिरेपन परसेंट वोट मिलेगा और सीटें मिलेंगी पैंतालीस से लेकर पचास। तिरेपन परसेंट वोट, पचास परसेंट से ज़्यादा वोट। लोकसभा चुनाव में BJP को अलग चुनाव लड़ी थी, लेकिन अपने साथियों के साथ मिलाकर भी उसको करीब छियालीस, सैंतीस परसेंट वोट मिला था। तो ऐसा लोकसभा चुनाव के बाद ऐसा क्या हुआ कि BJP का वोट परसेंट छह परसेंट बढ़ता हुआ दिख रहा दिख रहा है और झारखंड मुक्ति मोर्चा और congress को जहां करीब छत्तीस सैंतीस परसेंट वोट लोकसभा चुनाव में मिला था, उनका वोट परसेंटेज धड़ाम से अट्ठाईस परसेंट पर आता दिख रहा है। अब तिरेपन परसेंट वोट है BJP का और सीटें मिल रही हैं पैंतालीस से पचास। congress झारखंड मुक्ति मोर्चा गठबंधन को अट्ठाईस परसेंट वोट मिल रहा है और सीटें मिल रही हैं अठारह से पच्चीस। तो ये ताजुब की बात है, अठारह से पच्चीस सीटें मिलना, इतना ज़्यादा वोट डिफरेंस है तो कायदे से झारखंड मुक्ति मोर्चा congress के गठबंधन को तो दहाई तक नहीं पहुंचना चाहिए। लेकिन ऐसा लगता है कि इसमें अट्ठाईस जो अट्ठाईस जो आदिवासी सीटें हैं उस पर पकड़ मजबूत बन दिख रही है। कुल मिलाकर ऐसा लग रहा है। अन्य के खाते में उन्नीस परसेंट वोट जा रहा है और शून्य से पांच सीटें मिलती हुई दिख रही हैं। लोकपोल में अन्य के खाते में तीन से चार सीटें मिलती हुई दिखाई दे रही हैं। तो कुल मिलाकर झारखंड की चर्चा करना इसलिए भी ज़रूरी हो जाता है क्योंकि झारखंड एक मिनरल रिच स्टेट है।
और BJP ऐसे मिनरल रिच स्टेट में सत्ता हथियाना नहीं चाहती, क्योंकि अपने खास लोगों का भी ध्यान रखना है और पैसा बहुत आ जाता है। अभी सुप्रीम कोर्ट की नई रूलिंग आई है जो ये कहती है कि जो खदानों से रॉयल्टी मिलती, मिले, मिलेगी के उसमें राज्य सरकारों की भूमिका को लेकर और उनका पुराना बकाया को लेकर जो ऐतिहासिक फैसला सुप्रीम कोर्ट ने सुनाया था, उसके बाद तो ये जो मिनरल रिच स्टेट पर सभी पार्टियों की रुचि ज़्यादा हो गई है। कुल मिलाकर 80 सीटें हैं, जिसमें से साठ सी, इक्यासी सीटें हैं, जिसमें से 60 सीटों पर बहुत रोचक मुकाबला, कठिन मुकाबला, कांटे का मुकाबला बताया जा रहा है। और <clears throat> BJP ने झारखंड मुक्ति मोर्चा congress के जो आदिवासी वोट बैंक है, जो 26 परसेंट के आसपास है, 28 सीटें हैं, कुल मिलाकर 20 परसेंट से ज़्यादा आदिवासी 43 सीटों पर है, उस पर सेंध लगाने की कोशिश की है। इसलिए चंपई सोरेन को तोड़ा गया, इसीलिए सीता सोरेन को तोड़ा गया। लोकसभा चुनाव में तो BJP को कोई फायदा नहीं मिला, विधानसभा चुनाव में कितना फायदा होगा ये देखना दिलचस्प रहेगा। लेकिन BJP पाँच मंडल में हम विभाजित कर सकते हैं झारखंड को, और उसके हिसाब से थोड़ा सा अध्ययन करने की कोशिश करते हैं, जो एक स्थानीय अखबार में भी खबर छपी है। कोल्हान में 2019 में BJP खाता भी नहीं खोल पाई थी, कुल मिलाकर 14 सीटें हैं। करीब करीब सारी सीटों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा और congress ने समझौता करके चुनाव जीत लिया था। इस बार चंपई सोरेन के कारण BJP को उम्मीद है कि शायद खाता खुल जाए और खाता खुलने से ज़्यादा दो सीटें, शायद तीन सीटें मिल जाएं। देखना दिलचस्प होगा कि मिलती हैं या नहीं। इसी तरह जो संथाल परगना में 18 सीटें हैं, यहाँ पर भी झारखंड मुक्ति मोर्चा और congress को 14 सीटें मिली थी, BJP के हाथ में चार सीटें आई थी। संथाल परगना में BJP ने बहुत जोर लगाया है, बेटी माटी और बेटी माटी और एक और प्रधानमंत्री ने तीन बातें कही हैं कि घुसपैठिए आपकी बेटियों से शादी कर रहे हैं, शादी करके आपकी मिट्टी ज़मीन पर कब्जा कर रहे हैं, रोटी पर कब्जा कर रहे हैं। ये संथाल परगना में बड़ा जोर लगाया है। तो BJP उम्मीद कर रही है कि प्रधानमंत्री उससे पहले हेमंत बिस्वा शर्मा ने जो जोर लगाया, शायद चार की जगह छह सीटों पर पहुंच जाए BJP. उत्तरी छोटा नागपुर, यहाँ पर सबसे अधिक 25 सीटें आती हैं और पहले चरण में नागपुर में की ही छोटा नागपुर की सीटों पर ही चुनाव हो रहा है। 2019 के चुनाव में BJP ने 11 जीती थी, झारखंड मुक्ति मोर्चा congress गठबंधन को 12 सीटें मिली थी। ये सबसे मजबूत इलाका BJP का है, यहाँ से पिछड़ने का मतलब है गढ़ में हार। और इस बार इंडिया गठबंधन अपनी स्थिति और ज़्यादा मजबूत कर रहा है, करता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी छोटा नागपुर जहां पर पहले चरण में चुनाव होना है, वहां पर माना जा रहा है कि झारखंड मुक्ति मोर्चा congress का गठबंधन यानी इंडिया का गठबंधन एनडीए के गठबंधन पर भारी रह सकता है। अब ये ट्रेंड दूसरे चरण तक भी गया तो फिर क्या तस्वीर निकल कर आएगी, लोकपोल का सर्वे सच साबित होगा या फिर आईएएनएस का सर्वे सच साबित होगा, ये देखना दिलचस्प होगा। दक्षिणी छोटा नागपुर में तेरह सीटें हैं, पिछली बार BJP ने पांच सीटें जीती थी, बाकी बची हुई आठ सीटें इंडिया गठबंधन के खाते में गई थी। इस बार यहाँ बहुत जोर लगा रही हैं, चार पांच सीटों पे बहुत कांटे का संघर्ष है, कौन जीतेगा कौन हारेगा ये कहना बड़ा मुश्किल नजर आ रहा है। पलामू में नौ सीटें हैं, BJP यहाँ थोड़ी मजबूत, पांच सीटें पिछली बार जीती थी और चार सीटें congress गठबंधन इंडिया गठबंधन के पास गई थी। इस बार इंडिया गठबंधन दो सीटों पर दोस्ताना लड़ाई में है, इससे BJP को कुछ फायदा होता दिख रहा है। लेकिन झारखंड मुक्ति मोर्चा में हेमंत सोरेन ने जिस हिसाब से चुनाव की कमान संभाली, जिस ढंग से amitshah हो, चाहे हेमंत बिस्वा शर्मा हो, चाहे प्रधानमंत्री हो, उनके आरोपों का जवाब दिया, वो बड़ा दिलचस्प रहा ये चुनाव में देखने के लिए। और एक नई महिला नेता हिंदुस्तान को मिली कल्पना सोरेन के मिले के रूप में। कल्पना सोरेन यानी हेमंत सोरेन की पत्नी, जब हेमंत सोरेन को ईडी ने जो जेल भिजवा दिया था, उसके बाद मुख्यमंत्री पद छूटा था, तो कल्पना सोरेन ने पार्टी की कमान संभाली थी। उन्होंने जो मैया योजना है जिसके तहत पैसा दिया जाता है महिलाओं को, लाड़की बहना योजना की तहत, उसकी सम्मान यात्रा भी निकाली थी और बहुत व्यापक जन समर्थन उनको मिला था। तो कुल मिलाकर यह कहा जा रहा है कि कल्पना सोरेन अगर इंडिया गठबंधन जीतता है तो उसमें कल्पना सोरेन की भूमिका बहुत इंपॉर्टेंट रह सकती है। शुक्रिया मेरा ये वीडियो देखने के लिए। पसंद आए तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए।